प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। बहुत लंबे समय से विद्यार्थी इंतजार कर रहे थे कि एनटीए का नोटिस कब आएगा, एनटीए कब नोटिस डालेगा कि हमारा एग्जाम कब होगा, चाहे वो नीट का एग्जाम हो, चाहे नेट का एग्जाम हो, चाहे एनसीईटी का एग्जाम हो, चाहे AIAPGETAYUSH का एग्जाम हो। कुछ स्टूडेंट्स बहुत लंबे से इंतज़ार कर रहे थे, बल्कि लाखों लाखों स्टूडेंट्स इंतज़ार कर रहे थे। सबकी निगाहें टिकी हुई थी कि सर जो एनटीए एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है, चाहे वो नीट हो, नेट हो, है ना, AIAPGET हो या NCET हो, वो कब होगा सर। बेसब्री से इंतज़ार है, क्योंकि सभी बच्चों को अपने कैरियर की चिंता है, उनके पेरेंट्स को चिंता थी। आखिरकार एनटीए ने नोटिस डाल ही दिया है। अब देखना होगा कि अब की बार कितनी सफलता एनटीए को मिल पाती है। तो देखिए, पब्लिक नोटिस आया है, 28 जून को आया है, 28 जून 2024 को। और देखिए, अब की बार हिंदी में भी लिखा गया है ओब्लिक करके 7 आषाढ़ आषाढ़ 1946। तो देखिए, जो हिंदू पंचांग होता है या हिंदू हिंदू जो कैलेंडर होता है, राष्ट्रीय जो पंचांग होता है, है ना, राष्ट्रीय जो कैलेंडर होता है वो शक संवत पर आधारित होता है। तो ये जो 1946 की जो डेट डाली गई है, तो ये भारतीय हिंदू कैलेंडर है, भारतीय पंचांग है, है ना, भारतीय शक संवत है। जो 28 जून का मतलब यहाँ पर क्या है, आषाढ़ का महीना है और सात सा, सात आषाढ़ यानी 28 जून के इक्विवेलेंट ये होता है। तो देखिए, सब्जेक्ट क्या डाला एनटीए ने, तो पहले हम जान लेते हैं एनटीए क्या होता है। एनटीए यानी नेशनल टेस्टिंग एक एजेंसी है, जिसे कोई एजेंसी हायर करते हैं ना किसी कार्य के लिए, तो ऐसे ही जो उच्चतर शिक्षा विभाग है उन्होंने, यानी डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन जो भारत सरकार का है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उन्होंने एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन जो है वो हायर किया हुआ है, जिसे एनटीए कहते हैं। एक स्वायत्त संगठन है। तो उन्होंने पब्लिक नोटिस डाला है कि NTA examination calendar for upcoming examination, NTA examination calendar for upcoming examinations, यानी जो भी एग्जाम होने वाले हैं जिन्हें कैंसिल कर दिया गया था या जिन्हें पोस्टपोन कर दिया गया था, उनका नोटिस आ गया है। तो देखिए किस डेट को आपका एग्जाम है, ये हम देख लेते हैं। तो देखिए, तीन सीरियल नंबर दिए गए हैं। सबसे पहले जो दिया गया है वो दिया गया है एग्जामिनेशन, वो NCET का है। तो देखिए NCET क्या होती है पहले ये भी जान लेते हैं, कुछ बच्चों को नहीं पता क्योंकि ये तीनों चारों एग्जाम एक साथ डाले गए हैं। तो NCET का मतलब होता है national common entrance test, national common entrance test, यानी ये भी राष्ट्रीय लेवल का आ, सामान्य परीक्षा होती है।
किसके लिए होती है? तो देखिए ये कौन कराता है, ये एनटीए तो करवा ही रहा है। जो एनसीटीई जो होती है ना, national council for teacher education, उसके तहत ये परीक्षा होती है। जैसे यूजीसी है, है ना, ऐसे ही national council for teacher education जो होती है एनसीटीई, उसके तहत ये परीक्षा होती है। और इसमें जो बारहवीं क्लास के नॉन मेडिकल नॉन मेडिकल के स्टूडेंट हैं खासकर, उनके लिए परीक्षा होती है। और ये फोर ईयर प्रोग्राम के लिए होती है। जिन बच्चों को आईआईटी में एडमिशन लेना है, एनआईटी में, आरआईटी में, है ना, कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूट्स में, यूनिवर्सिटीज़ में, चाहे वो सेंटर के हों चाहे स्टेट गवर्नमेंट के हो, फोर ईयर जो यूजी प्रोग्राम है जैसे बीटेक होती है ना, तो उनके लिए एंट्रेंस होता है। तो उसकी भी डेट आ गई है, वो 10 जुलाई 2024 है, यानी लगभग 12 दिन बाद ये एग्जाम होने वाला है। कैसे होगा, मोड क्या रहेगा, सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा ये। पहले भी ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता था, अब भी ऐसे ही होगा ये। दूसरा जो एग्जाम होने वाला है वो ज्वाइंट है C S I R U G C NET. C S I R यानी council of scientific and industrial research, यानी वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद। सी एस I R में मतलब जो साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट्स होते हैं, खासकर mathematics, chemistry, botany, zoology, geology, biotech, इस तरह के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए C S I R U G C NET अलग होता है। तो वो एग्ज़ाम जो होगा, वो जो परीक्षा होगी, वो पहले भी लगभग शायद 25 से सताईस थी जून में, लेकिन वो पोस्टपोन कर दी गई थी, आयोजित नहीं की गई थी। वो अब एक महीने लेट है, यानी 25 से 27 जुलाई के बीच में ये एग्ज़ाम होने वाला है। पहले भी सीबीटी मोड पे था, अब भी सीबीटी मोड से होगा, यानी ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्ज़ाम होगा। अब तीसरा जो महत्वपूर्ण है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा छात्र बैठते हैं, बहुत ज़्यादा छात्र बैठते हैं, और वो एग्ज़ाम जो है यूजीसी नेट जून 2024, यानी जिसमें मोस्टली ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट्स होते हैं, हिंदी, योग, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल, हिस्ट्री, इंग्लिश, जो भी इस तरह के सब्जेक्ट्स होते हैं, उनका जो एग्ज़ाम होता है वो पहले हो चुका था, लेकिन वो भी रद्द कर दिया गया था, कैंसिल कर दिया गया था। यानी उसकी परीक्षा पहले हो चुकी थी, उसको कैंसिल कर दिया गया था। अट्ठारह जून को वो परीक्षा थी, वो कैंसिल कर दी गई थी। अब पुनः उसकी डेट आ गई है। बहुत से छात्र जो पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते थे, जो छात्र नेट पास करना चाहते, जो जो छात्र असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते थे, जो जेआरएफ क्वालिफाई करना चाहते थे, उनके लिए एक बार फिर वो डेट आ गई है, यानी एग्जैक्ट डेट नहीं दी है। आ, दे दिया है कि बिटवीन 21 अगस्त 2024 एंड 4 सितंबर 2024, यानी एग्जैक्ट डेट नहीं है, एक बाउंड कर दिया है कि 21 अगस्त से लेकर 4 सितंबर के बीच में वो एग्ज़ाम होगा। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि पहले वो ऑफलाइन एग्ज़ाम हुआ था, काफ़ी लंबे समय जो ऑनलाइन होता था, सीबीटी मोड होता था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता था, वो ऑफलाइन हुआ था। काफ़ी बच्चे खुश थे ऑफलाइन से, है ना, जिनको लंबे समय तक कंप्यूटर पर बैठने में दिक्कत होती है और उसमें काफ़ी डाउट्स होते थे कि स्क्रॉल करने में दिक्कत होती थी, पूरा पैराग्राफ नहीं पढ़ा जाता था। तो बच्चों के हाथ में बुकलेट होती थी उसमें, यानी क्वेश्चन पेपर की, और उससे इजीली बच्चे आ, उसमें सोल्व करके अच्छे से आराम से देख कर समझ कर टिक लगा देते थे। तो काफ़ी लंबे समय बाद यूजीसी ने ये ऑफलाइन करवाया था एग्ज़ाम। आपकी ओएमआर सीट के ऊपर एग्ज़ाम हुआ था अभी पीछे, लेकिन अब की बार जो एग्ज़ाम होने वाला है वो सीबीटी मोड से होगा, ऑनलाइन मोड से होगा, और उसकी डेट दे दी है क्योंकि वो एक दिन में तो हो नहीं सकता, बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि अब की बार पीएचडी के स्टूडेंट्स भी एनरोल हो रहे हैं जिन्हें पीएचडी में एडमिशन लेना है, खासकर जो फोर ईयर यूजी प्रोग्राम पढ़कर आए हैं, है ना, ऑनर्स विद रिसर्च पढ़ के आए हैं, यूजी ऑनर्स विद रिसर्च, और वो लोग पीएचडी में जाना चाहते हैं, तो उनके उनकी संख्या भी बढ़ गई है। इसलिए ये एग्ज़ाम एक दिन में हो नहीं सकता। पहले भी एक दिन में नहीं कराता था एनटीए, लगभग आठ से दस दिन में ये एग्ज़ाम ये कंडक्ट कराता था दोनों पारियों में, क्योंकि हमारे देश में इतनी लैब्स नहीं है, इतनी व्यवस्थाएं नहीं है, इतनी सुविधाएं नहीं है, इतने सेंटर्स नहीं है, तो बड़ी मुश्किल होती है, इसलिए थोड़ा समय इसमें लगता है। तो देखिए 21 अगस्त से लेकर 4 सितंबर तक, तो लगभग कितना समय लगेगा, इकतीसवां महीना होता है, तो लगभग 12 दिन का समय ये हो गया है और 4 डेज वो हो गए हैं, लगभग 16 दिन ये एग्ज़ाम चलेगा। यूजीसी नेट जून 2024 का 16 दिन एग्ज़ाम चलने वाला है, जो लगभग दोनों पारियों में रहेगा। हो सकता है बीच में इनमें कोई एक आध एक छुट्टी भी हो, दोनों पारियों में रहेगा, मॉर्निंग शिफ्ट भी रहेगी, इवनिंग शिफ्ट भी रहेगी, ठीक है। किसी सब्जेक्ट का मॉर्निंग शिफ्ट में होगा, किसी का इवनिंग शिफ्ट में होगा, तो लगभग लगभग ये 16 दिन एग्जाम चलेगा। तो किस डेट को आपका एग्जाम होगा ये अभी डिसाइड नहीं है, इसमें टाइम लगेगा क्योंकि पहले दूसरे एग्जाम करवाने हैं, है ना, दूसरे जो सब्जेक्ट के एग्जाम है वो और भी इम्पोर्टेंट है, उनको करवाना ज़रूरी है। लेकिन अब देखिए काफ़ी स्टूडेंट्स लेट हो गए हैं। जो एग्ज़ाम जून में संपन्न हो गया था और लगभग जुलाई में जिसका रिजल्ट आ जाना चाहिए था लास्ट तक, उन बच्चों को और लंबा इंतज़ार करना पड़ गया है। अब वो एग्ज़ाम आपका ना जुलाई में नहीं होगा, अगस्त और सितंबर में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। मुझे लगता है कि सितंबर लास्ट या अक्टूबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा इसका। लेकिन एनटीए का कोई भरोसा नहीं है, कोई एक आध पेपर में अगर गड़बड़ी हो जाती है या कुछ और हो जाता है या कोई बीच में और एग्ज़ाम क्लैश कर जाता है, कोई त्यौहार आ जाता है, है ना, तो फिर आगे और भी एक्सटेंड डेट की जा सकती है, डेट को आगे और भी बढ़ाया जा सकता है। एनटीए तो कोशिश करता है कि बच्चों को नुकसान ना हो, बच्चों को, बच्चों का एग्ज़ाम समय पर हो, रिजल्ट समय पर घोषित हो, है ना। लेकिन कोई ना कोई ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं, कोई ना कोई एग्ज़ाम ऐसा आ जाता है, जैसे पहले जो एग्ज़ाम होना था यूजीसी नेट का वो सोलह जून का एग्ज़ाम था, लेकिन सोलह जून को शायद आ, कोई और परीक्षा थी पूरे देश में, इसलिए बच्चे, बच्चों ने उसकी मेल भेजा, फ़ोन किए, यूजीसी को लेटर्स भेजे, फिर यूजीसी ने संज्ञान संज्ञान में लिया, एनटीए ने संज्ञान में लिया और उसकी डेट को पोस्टपोन किया दो दिन। तो ऐसे ही कई बार हुआ है। मुझे नहीं लगता कि एक बार में इतना लंबा समय तक का एग्ज़ाम करवा पाएगा, आ, और सारे पेपर दोबारा उन्हें बनवाने पड़ेंगे, क्योंकि पहले पेपर उनके ऑफलाइन के हिसाब से बने हुए थे, अब सारे पेपर जो है अलग-अलग स्ट्रीम्स के वो सब ऑनलाइन उन्हें बनवाने पड़ेंगे, व्यवस्था करने में थोड़ा समय लगेगा। देखिए अब नीचे लिखा हुआ है, the UGC NET June 2024 cycle examination was earlier held in pen and paper, pen और पेपर ऑफलाइन हुआ मोड से हुआ था, सबको पता है। यूजीसी नेट का जो 18 जून को हुआ था। हाउएवर फिर भी इट विल नाउ बी, अब यह held in computer based test CBT mode, यानी अब ये ऑनलाइन होगा। तो काफ़ी बच्चे खुश हो गए थे <laughs> कि ऑफलाइन से आ, अच्छा है, आराम से तसल्ली से बैठकर हम पेपर दे सकते थे, लेकिन अब फिर ऑनलाइन होगा। आ, तो जो बच्चे लंबे समय से कंप्यूटर नहीं चला रहे हैं, नहीं चलाते हैं, ऑनलाइन में प्रॉब्लम्स तो बच्चे बताते हैं कि कभी सबमिट नहीं होता है, कभी स्क्रॉल नहीं होता है, काफ़ी प्रॉब्लम्स होती थी, तो उन्हीं प्रॉब्लम्स का आपको फिर फेस करना पड़ेगा। तो उम्मीद करते हैं कि अब की बार एग्ज़ाम ठीक से हो जाए, कंडक्ट, बच्चों को वेट ना करना पड़े, क्योंकि पीएचडी में भी एडमिशन बच्चों को लेना है, उनकी, उनका भी समय बर्बाद हो रहा है। जिन बच्चों ने जॉब छोड़कर बैठे हैं, जो बच्चे स्पेशल तैयारी के लिए जॉब छोड़कर बैठे हैं, स्पेशल तैयारी के लिए अपने बड़े-बड़े काम छोड़कर बैठे हैं, है ना। बहुत से विद्यार्थियों ने तो मुझे कहा था कि सर अब मन नहीं लगता है, अब कैसे हम पढ़ाई करेंगे, है ना, इतना लंबा समय फिर मिल गया है, बड़ी मुश्किल से अपने आप को कैद करते हुए कमरे में हम परीक्षा की तैयारी करते हैं और दोबारा हमें फिर कैद होना पड़ेगा, इसकी बजाय तो हम दोबारा एग्ज़ाम दे लेते जो दिसंबर में होता। तो मुझे भी लगता है या तो मर्ज करके करवा दें तो अच्छा है कुछ को। अब एक प्रश्न ये भी उठेगा यहाँ पर कि ये इसमें पर्सन जायज़ है, आप भी बताना मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के, क्या वो बच्चे भी एग्ज़ाम दे सकते हैं यूजीसी नेट का जो 18 जून को हुआ था, जो जो उस परीक्षा में नहीं बैठ पाए थे, किसी कारणवश वो एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, ठीक है, किसी कारणवश बच्चे लेट हो गए थे, सेंटर पे पहुंच नहीं पाए थे, किसी की ट्रेन लेट हो गई थी, किसी की बस लेट हो गई थी, कहीं जाम लग गया था, कोई बीमार हो गया था, या कोई भी एक्स वाई जेड प्रॉब्लम हो सकती है, फैमिली प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, किसी कारणवश बच्चे एग्जाम नहीं दे पाए थे। उन्होंने फॉर्म फिलअप किया था, उन्होंने रोल नंबर भी डाउनलोड किए थे, लेकिन वो एग्ज़ाम देने नहीं गए। तो क्या वो बच्चे दोबारा से एग्ज़ाम दे सकते हैं? ये एक बड़ा प्रश्न है। दूसरा प्रश्न ये है, क्या इस एग्ज़ाम के लिए एनटीए दोबारा से दोबारा से ऑप्शन देगा कि आप फिर अप्लाई कर सकते हैं, जो बच्चे रह गए हैं वो दोबारा अप्लाई कर सकते हैं? नियम तो यही कहता है कि दोबारा ऑप्शन देना चाहिए। कुछ बच्चे फिलअप नहीं कर पाए होंगे फॉर्म किसी कारणवश, उनका रिजल्ट नहीं आया होगा, रिजल्ट अवेटेड होगा, है ना। तो जब आपका एग्जाम दो महीने बाद हो रहा है पुनः, तो एक मौका और देना चाहिए। काफ़ी लंबा समय है, पाँच से दस दिन का समय यूजीसी को और देना चाहिए यूजीसी नेट नेट एग्जाम के लिए, क्योंकि अलग अलग स्ट्रीम के बच्चे हैं, ताकि जो किसी कारणवश एग्जाम नहीं दे पाए वो एग्जाम जो ऑनलाइन मोड होगा, हो सकता है कुछ बच्चों ने इसलिए भी ना दिया हो कि ऑफलाइन मोड है हम नहीं देंगे, तो अब ऑनलाइन मोड है तो बच्चे के पास समय भी हो सकता है, जो दिसंबर की तैयारी करना चाहता था, चाहते थे, वो पुनः एग्जाम दे सकते हैं। तो ऐसा ऑप्शन निकालना चाहिए कि वो पुनः भर सकते हों। अब पता नहीं, ये डाउट में है कि जो पीछे परीक्षा नहीं दे पाए क्या वो परीक्षा अब दे सकते हैं। दूसरा, जो एग्जाम फॉर्म नहीं भर पाए थे किसी कारणवश भी, क्या वो दोबारा फॉर्म भर पाएंगे, उन्हें अवसर दिया जाएगा? ये अभी रहस्य ही बना हुआ है एनटीए की तरफ से, इसमें कोई क्लियरिटी नहीं की गई है। और हम तो चाहते हैं कि नए बच्चे हैं उनको भी मौका मिले। और for further information the candidate are advise to visit the official website of NTA. NTA की वेबसाइट को आप देखते रहें। और एक नीचे एग्जाम और दिया गया है, the all India AYUSH post graduate entrance test, AIAPGET, all India AYUSH post graduate entrance test. ये एक टेस्ट होता है, ये भी अखिल भारतीय स्नातकोत्तर जो परीक्षा होती है, किसके लिए होती है? आयुष के लिए होती है। आयुष क्या होता है? ए का मतलब आयुर्वेद, वाई का मतलब योग एंड नेचुरोपैथी, यू का मतलब यूनानी, एस का मतलब सिद्ध और एच का मतलब होम्योपैथी। ये जितनी भी इंडियन ट्रेडिशनल इंडियन ट्रेडिशनल चिकित्सा पद्धतियां हैं उनका एग्जाम होता है, जिसे AIAPGET कहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम होता है। यानी जिन्होंने BMS किया है आयुर्वेद में, जैसे BMS होता है, ऐसे जिन्होंने BHMS किया है होम्योपैथी में, ऐसे ही योग और नेचुरोपैथी में BNYS होता है, ऐसे सिद्धा में बी बैचलर इन सिद्धा होती है, ऐसे ही यूनानी में होती है BUMS, bachelor in Unani medicine surgery. तो उन्होंने जिन्होंने ये ग्रेजुएट लेवल का पोस्ट यू, यूजी या ग्रेजुएट की है, BMS, BHMS, BSMS या BUMS, है ना, वो और जो रजिस्टर्ड कैंडिडेट है, यानी करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, तो वो पोस्ट ग्रेजुएट एग्जाम के लिए एलिजिबल है। ठीक है, तो ये भी डाला गया है। दो हज़ार चौबीस will be held as earlier scheduled on छः जुलाई 2024, यानी उनका एग्जाम 6 जुलाई 2024 को होगा, यानी सबसे पहली परीक्षा उन्हीं की ही होगी। दस को फिर NCET की होगी जो नॉन मेडिकल के स्टूडेंट हैं, और ज्वाइंट CSIR जो साइंस के स्टूडेंट है PG, उनकी 25 से सत्ताईस जुलाई, सत्ताईस जुलाई को होगी। और जो यूजीसी नेट के स्टूडेंट्स हैं उनकी जो परीक्षा है वो 21 अगस्त से लेकर 4 सितंबर के बीच में ऑनलाइन मोड से होगी, पहले ऑफलाइन मोड से होती थी। तो ये एनटीए ने इन्फॉर्मेशन दी है। For more clarification regarding the NTA examinations the candidate can contact, उसमें कॉन्टैक्ट नंबर भी दिए गए हैं zero double one four zero seven five nine triple zero, और ईमेल भी दिया गया है at the respective email N C E T at the rate N T A dot A C dot in, C S I R N E T at the rate N T A dot A C dot in. देखिए अलग अलग हैं, जो NCET का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए NCET की ईमेल है, जो CSIR नेट दे रहे हैं उनके लिए उस वो मेल दी गई है, और जो यूजीसी नेट दे रहे हैं उनके लिए अलग से मेल दी हुई है, और जो पोस्ट ग्रेजुएट परीक्षा आयुष की दे रहे हैं उनके लिए AIAPGET at the rate N T dot A C dot in दी हुई है। अब नीट के एग्जाम का क्या होगा उसका अभी कोई शेड्यूल नहीं डला है, तो ये सामान्य जानकारी मैंने आप तक पहुंचाई। फिर भी आपके मन में किसी भी तरह का कोई प्रश्न हो, कोई शंका हो या कोई डाउट हो, और कुछ अगर आप सजेशन देना चाहते हैं तो आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आज के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, आपकी परीक्षा अच्छी हो।